हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने YouTube channel Jacpur पे। आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास टेंथ का Hindi B करने वाले हैं और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल यहाँ पे लिया गया है आपके एग्ज़ाम को लेकर के। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, शुरू से लेकर अंत तक बने रहना है। यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे जाता रहे, क्योंकि पूरे यूट्यूब पर एकमात्र ऐसा चैनल यही है जो आपको Hindi B की तैयारी करवाएगा। ठीक है, तो जल्दी से आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। WhatsApp group Join करने के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहां से जाकर आप अपने Hindi B वाले ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, जहां से आपको हेल्प मिलेगी। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं हम। देखिए क्या है हमारा आज का पहला सवाल। सबसे पहले सवाल में आपसे कहा जा रहा है कि लेखक जो था वो किसके घर आया था। तो लेखक जो है यहाँ पर आया था हरिहर काका के घर। किसके घर आया था? हरिहर काका के घर आया था। तो अभी हम आप लोगों को जो है वन लाइनर के फॉर्म में याद करवा रहे हैं। इसके बाद जल्द ही सुन लीजिए, इसके बाद जल्द ही आपका जब आप एग्ज़ाम के नज़दीक आएगा तो फिर हम आपको वहाँ पे ऑप्शन वाले का प्रैक्टिस करवा देंगे। ठीक है, तो अभी आप लोग फ़िलहाल जो है इस तरह की तैयारी करो, अभी डायरेक्ट आपको याद करना है। ओके, अगला सवाल देखो क्या है हमारा क्वेश्चन नंबर दो में आपसे कह रहा है कि हरिहर काका के ज़िंदगी में कौन गहरे से जुड़ा हुआ था। ठीक है, हरिहर काका के ज़िंदगी से कौन गहरे से जुड़ा हुआ था? तो यहाँ पर जो है हरिहर काका नहीं होगा, लेखक होगा। ठीक है, क्या हो जाएगा? लेखक। कौन जुड़ा था? लेखक जुड़ा हुआ था। ओके, नेक्स्ट सवाल है हमारा, लेखक ने हरिहर काका से किस विषय में पूछा? ठीक है, तो लेखक ने जो हरिहर काका से किस विषय के बारे में पूछा था, तो उनकी तबीयत के बारे में पूछा था, उनकी तबीयत कैसी है नहीं है, तो उनकी तबीयत के बारे में पूछा था। अगला सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर चार, देखिए कह रहा है कि लेखक के पड़ोस में कौन रहता था? तो लेखक के पड़ोस में हरिहर काका रहता था। ठीक है, ऑप्शन नंबर ऑप्शन तो नहीं है, डायरेक्ट आंसर है, देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर पाँच में आपसे कह रहा है कि लेखक को बचपन में कौन दुलार किया करता था? तो लेखक को बचपन में हरिहर काका ही दुलार किया करते थे। ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखना है आप लोगों को। लेखक के कंधे पर बिठाकर कौन घुमाता था? तो लेखक को कंधे पर बिठाकर हरिहर काका घुमाया करते थे। कौन घुमाता था? तो हरिहर काका ही लेखक को कंधे पर बैठाकर घुमाते थे। अगला सवाल है, लेखक जब थोड़ा समझदार हुआ तो उसकी पहली दोस्ती किसके संग हुई थी? तो वो हुई थी हरिहर काका के संग। लेखक जब समझदार हुआ तो उसकी जो पहली दोस्ती हुई तो वो हरिहर काका के साथ ही हुई थी। इसके बाद हमारा नेक्स्ट सवाल है, लेखक और हरिहर काका के मध्य कैसे संबंध थे? तो मित्रतापूर्ण संबंध थे। जैसे मित्र लोग रहते हैं, दोस्त लोग रहते हैं, तो उसी प्रकार से उन दोनों के बीच में संबंध था। लेखक का गांव किस शहर में था? तो लेखक का गांव आरा शहर में था, और आरा कहाँ है आपका? बिहार में है। ठीक है, याद रखना है सभी को। अगला सवाल है हमारा, गांव के लोग ठाकुर जी के विशाल मंदिर को क्या कहते थे? तो जो गांव के लोग थे वो ठाकुर जी के विशाल मंदिर को ठाकुर बारी कहते थे। क्या कहते थे? ठाकुर बारी कहते थे। समझ में आया? देखिए यहाँ पर आप लोगों के लिए एक इन्फॉर्मेशन है, ये आप जो ये वन लाइनर क्वेश्चन देख रहे हैं सेम इसी प्रकार से हमने आप लोगों के लिए 400 क्वेश्चनों का एक क्वेश्चन बैंक तैयार किया है Hindi B का। याद रखिएगा, आप लोगों के लिए क्वेश्चन बैंक तैयार किया गया है Hindi B का, ठीक है। क्योंकि आप लोगों के पास बुक नहीं है, आप लोगों के पास कुछ भी नहीं है तैयारी करने के लिए, तो आप जो है Hindi B का क्वेश्चन बैंक हमसे ले सकते हो, ठीक है। इसके लिए मात्र आपको छोटा सा कुछ डोनेशन करना होगा, ठीक है, कुछ हेल्प करनी होगी। तो आप क्या कीजिए, डायरेक्ट हमारे जो व्हाट्सअप नंबर है आप उस पर संपर्क कीजिए। व्हाट्सअप नंबर पर संपर्क करने के बाद आप हमें वहाँ पे कहोगे कि मुझे Hindi B का जो है वो क्वेश्चन बैंक चाहिए, तो फिर मैं आपको उसका सारा डिटेल आपको दूंगा। साथ ही साथ जैसे ही आप Hindi B का क्वेश्चन बैंक लोगे ना, तो फिर मैं आपको वहाँ पे उर्दू का, याद रखिएगा, उर्दू का हैंड नोट्स यानी हाथ से लिखा हुआ जो नोट्स होता है ऑब्जेक्टिव, वो प्रोवाइड करवा दूंगा, ताकि आप लोगों को जो है ज़रा सा भी दिक्कत ना हो, आप लोग परीक्षा की तैयारी अच्छे से कर पाओ। तो डबल फ़ायदा हो जाएगा आपका, अगर आप Hindi B लेते हो तो आपको साथ में उर्दू का भी हैंड नोट्स फ्री में मिल जाएगा। तो आप लोग प्लीज़ अगर लेना चाहते हो तो दिए गए व्हाट्सअप नंबर पर संपर्क कर सकते हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल है हमारा, लेखक हरिहर काका के किस बात से चिंतित होता है? तो लेखक हरिहर काका हरिहर काका अब पहले की तरह कोई बात नहीं कर रहे थे, इसलिए उनको क्या हो रही थी? चिंतन हो रही थी, ठीक है। अगला सवाल है हमारा, लेखक का गांव कहाँ था? तो लेखक का गांव लगभग आरा से लगभग 40 किलोमीटर दूर था। कहाँ था? आरा से 40 किलोमीटर दूर था। लेखक के गांव के पास कौन सा स्टैंड पड़ता था? तो हसन बाजार स्टैंड। कहाँ कौन सा पड़ता था? हसन बाजार स्टैंड पड़ता था। लेखक के गांव की कुल आबादी कितनी थी? तो लेखक के गांव की कुल आबादी लगभग ढाई तीन हज़ार थी, ठीक है, समझ में आया। गांव के लोग ठाकुर बारी किसे कहते थे? तो गांव के लोग गांव के पूरब में स्थित ठाकुर जी के विशाल मंदिर को ठाकुर बारी कहते थे, ठीक है, समझ में आया। अगला सवाल देखो क्या है, कई वर्षों पहले ठाकुर वाले ठाकुर बारी वाले स्थान पर कौन आकर रहने लगा था? तो वहाँ पर एक संत आकर रहने लगा था। देखिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो, बाद में फिर दिक्कत होगा, परीक्षा का समय आप लोग आओगे और फिर हल्ला करोगे कि मेरा कोर्स कंप्लीट नहीं है, तो ये कंप्लीट नहीं है, तो वो कंप्लीट नहीं है। तो आप लोग एक काम करो ना भाई, आप लोग चुपचाप से इसको सब्सक्राइब कर लो चैनल को, ठीक है। और मेरा उर्दू का भी एक अलग से चैनल है, तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहाँ से आप WhatsApp group Join करोगे तो वहाँ पे जाओगे तो वहाँ पे एक उर्दू का चैनल का भी लिंक मिलेगा, तो लास्ट में आप लोग उसको भी चेक कीजिएगा, वहाँ से आप उसको भी ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है ना।
संत ने गांव के लोगों में कैसी भावना जगाई? तो पूजा पाठ करने की भावना संत ने गांव के लोगों में जगा दी थी। अगला सवाल है हमारा कि लोगों ने ठाकुर जी का मंदिर कैसे बनवाया था? तो पूरे गांव में चंदा इकट्ठा करके। कैसे बनवाया था? तो पूरे गांव में चंदा को इकट्ठा करके बनवाया था। नेक्स्ट है हमारा ठाकुर बारी के नाम पर कितने खेत थे? तो ठाकुर बारी के नाम पर बीस बीघे खेत थे। कितने खेत थे बाबू? बीस बीघा खेत था। नेक्स्ट है हमारा गांव के लोग मनौती किससे मांगते थे? मनौती मतलब सर मन्नत नहीं कहते हैं कि मेरे मुझे पास करवा दीजिए तो एक किलो लड्डू चढ़ाएंगे, बात समझ रहे हो ना? वही सब है कि मिन्नत किससे मांगते थे? तो ठाकुर जी से मांगते थे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन में आपसे कह रहा है कि गांव के लोग ठाकुर बारी में क्या चढ़ाते थे? तो बहुत लोग रुपया चढ़ाते थे, फिर पैसा चढ़ाते थे। किसी के पास अगर जेवर है बहुत ज़्यादा है, बहुत पैसे वाले हैं, धन दौलत वाले हैं, तो वो जेवर चढ़ा देते थे। किसी के पास ज़मीनें ज़्यादा है, बहुत सारा ज़मीन है, तो वो खेत दान कर देते थे। तो वहाँ पे क्या चढ़ावा होता था ठाकुर जी के इसमें, तो वो आपको बताना था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू में आपसे कह रहा है कि ठाकुर बारी में महंत और पुजारी की नियुक्ति कितने सालों पर होती थी? यानी कि वहाँ पर जो चेंजिंग होता रहता था, तो हर तीन साल पर वहाँ का महंत चेंज हो जाएगा, हर तीन साल पर वहाँ के जो पुजारी हैं उनको चेंज कर दिया जाएगा। तो इस तरह से जो वहाँ का जो है पूरा सिस्टम चल रहा था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री में आइए कह रहा है ठाकुर बारी का क्या काम था, यानी कि वहाँ पर आखिर काम क्या होता था ठाकुर बारी में? तो ठाकुर जी के प्रति भक्ति भावना पैदा करना, यानी ठाकुर जी जो वहाँ पे थे मंदिर में, तो उनके लिए भक्ति की भावना को पैदा करना और धर्म से विमुख हो रहे लोगों को सही राह पर लाना। यानी कुछ लोग होते हैं जो धर्म से दूर चले जाते हैं, पूजा नहीं करते हैं, पाठ नहीं करते हैं, ईश्वर को नहीं मानते हैं, तो उनको जो है खींच खींच करके लाना, ठीक है, धर्म के प्रति लोगों को जागरूक करना, बस यही काम था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर पे आइए कह रहा है कि ठाकुर बारी में किसकी ध्वनि बराबर घूमती रहती है? तो भजन कीर्तन की वहाँ पे ध्वनि जो है बराबर से घूमती रहती है, वहाँ पे हमेशा होता रहता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव पे आइए कह रहा है हमारा कि गांव में बाढ़ या सूखा आने की स्थिति में ठाकुर के सारे साधु संत क्या करते थे? तो अखंड हरि कीर्तन, यानी कि सम्मिल करके हरि कीर्तन करते थे ताकि वो परेशानी उसकी दूर हो जाए। ये आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आया है, वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पर आपको व्हाट्सअप का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से उसको ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा। साथ ही साथ जो उर्दू का जो नेक्स्ट चैनल यानी दूसरा चैनल है मेरा, उसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वहाँ पर आप लोगों को उर्दू पढ़ाया जा रहा है। तो मिलते हैं हम लोग अपने अगले वीडियो में, थैंक यू. और इस चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को सभी विषय की तैयारी कराई जाती है, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, थैंक यू.